नमस्कार दोस्तो आज मैं एक ऐसे वेकेंसी के बारे में बताने वाला हूँ जिसमें फॉर्म फिल करना मत भूलिएगा ठीक है अगर आप सिर्फ दसवी पास है तो मेल और फिमेल दोनों केंडिडेट के लिए और जो PWD केंडिडेट है उनको उनके लिए मैं बार बार बोल र ठीक है और इस वेकेंसी में आल इंडिया के केंडिडेट फिल कर सकते हैं और ये वेकेंसी में पोश्ट आप सुन करके हमेशा चौक जाएंगे दोस्तो ठीक है काम फाइल ट्रांसफर का तो चलिए इस वेकेंसी का A to Z जानकारी देता हूँ बस आप सभी से एक ही मांग है व लगभग 10,000 के आसपास आती है दोस्तो ठीक है हर साल वेकेंसी आती है 10,000 के आसपास भरती आती है और योग्यता कितना रहता है योग्यता सिर्फ टेंथ पास रहता है ठीक है टेंथ में अगर आप 33% है आप इस वेकेंसी के लिए इलिजीबल है इसके बाद एक चीज और इस वेकेंसी में फॉर्म का फी भरना रहता है ठीक है तो फी बहुत ज़्यादा नहीं रहता अगर आप यूवर केंडिडेट है ओबीसी केंडिडेट है या फिर एडवलुएस केंडिडेट है ठीक है भाई तो आपको 100 रुपय देना पड़ेगा बाकी एससी हो गया एस्टी के बारे में बात करते हैं तो एज आपका मिनिममम 18 साल और मैक्सिमम कुछ पोस्ट में 25 साल है 18 से और कुछ पोस्ट में 27 साल है ठीक है और इसके अलावा अगर आप रिजर्वेशन केटिगरी एस्टी हो गया एस्टी हो गया और ठीक है पी एच केंडिडेट है तो अस पर एम का नुसार आपको एस्टी को 5 साल और जो पी एच या नि कि पी डब्लूटी केटिगरी केंडिडेट को 10 साल एज में आपको छूट मिलेगा ठीक है तो जरूर इस वेकेंसी में फॉर्म फिल कर दिजेगा दोस्तों ठीक है और देखे ये जो वेकेंसी है ना वो MTS की पो ये हो गया इसका पोश्ट का अब देखे इसमें बता दूँ आल इंडिया ठीक है आल इंडिया के केंडिडेट भर सकते हैं फॉर्म मेल हो या फिर फिमेल हो भी या ठीक है सेलेक्शन प्रोसेस पहले हाड था अभी बहुत आसान हो गया है मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ क्य पहले इसमें selection process ही बता देता हो return exam है ठीक है return exam उसके बाद आपका है दोस्तो एक post में आपका physical है ठीक है और उसके बाद आपका document verification और district hospital से medical submit बना करके submit करना होता है अब देखिए इसमें physical में कुछ दोरना औरना नहीं रहता है दोस्तो या आपको cycle चला के दिखाना रहता है या फिर आपको walking यानि कि चल के दिखाना रहता है कुछ km तो ये बात आप सभी जान लिजे और इस post की अगर हम apply की date बात करें इस भरती में form apply कप से है तो इसमें बता दूँ आपको 7 मई 2014 से form apply start हो रही है तो आप सभी जरूर form फिल कर दीजेगा जितने भी candidate अभी के time पे म सभी को मैं बोलना चाता हूँ salary के अगर हम बात करते हैं तो in hand लगबग अभी के time पे जो DA है उसके इसाब से 40,000 प्लस आपको salary in hand join करते ही देखने को मिलने वाली है ठीक है और ये vacancy आपको group C के अंतरगत आती है दोस्तों ठीक है group C के अंतरगत level 2 के अंतरगत ठीक है अब पहले के इसमें अगर हम syllabus की बात करते हैं तो सबसे पहले इसका syllabus मैं आपको बता दूँ syllabus आपका दो पार्ट में है पहला में season 1 है ठीक है दूसरा season 2 है एक ही paper है एक ही दीन में paper है ठीक है और season 1 में आपको बता दूँ आपका maths रहेगा ठीक है maths रहेगा कितना 20 question रहेगा और ये 20 में हर एक question तीन number का रहेगा यानि कि total 40 और 40 तीया 120 ठीक 120 number का रहेगा इसमें अगर आप pass होते हैं तभी आप second exam के लिए quality पर पाएंगे first में आप clear करते हैं तभी आपका second paper check होगा एक ही दिन conduct होगने वाला है ठीक है 45 minute का आपको time मिलेगा जोररी है ठीक है और अगर आप OBC और EWS है ठीक है EWS है तो आपको 26% और AC है, HT है PH candidate है तो आपको भी या 20% अंक लाना बहुत जोररी है ठीक है 20% अब इसके बाद एक चीज और आ जाता है दोस्तो वो है आपका second paper तो ये जो second paper है ना ये आप लोगों को बता दू English का होता है दोस्तो ठीक है, English का आपको 25 question रहेगा और आपका GKGS यानि कि general awareness बोल दो 25 question रहेगा, हर एक question तीन number का रहेगा, यानि कि total 50 question रहने वाली है 45 minute का time रहने वाली है और बता दू, total मिला के 45, 45, 90 minute का आपका time रहने वाली है देर घंटा का time, ठीक है तो ये जो 25 question है, ये जो 25 question है आपको बता दू, इसमें आपको इसी से merit बनने वाला है एक 150 का अब देखें, एक चीज़ आप सभी को पता होना चाहिए season 1 में भाया, negative marking नहीं है season 2 में negative marking है 1 by 4 का, ठीक है तो जरूर एक बारा आप लोग ध्यान दे दीजेगा दोस्तों, इसमें जरूर फॉमफिल कर दीजेगा, साथ तारिक वार ये भाया फी, SC, ST, PH candidate का नहीं लग रहा है, बाकी other candidate का 100 रुपया लग रहा है, ठीक है ऐसा मौका आप लोगों को बार बार नहीं मिलेगा और ये MTS के साथ में ठीक है, MTS के साथ में हवालदार के भी पोश्ट है दोस्तों, ये बात आप लोग जान लिजेए एक सुनाहरा मौका है, आप सभी candidate का central government की vacancy लेने का के वाल एक single exam के through ठीक है, किसी भी प्रकार का अगर आपको इस vacancy के बारे में सवाल है, तो मेरे comment box में जाए, comment में जरूर comment कीजेगा, साथी साथ telegram channel में जूड़ जाए, daily vacancy की notification उस channel में provide कराता हूँ दोस्तों, आज के लिए बस इतना है वीडियो पसंद आये होगी, तो like कर दीजेगा channel को subscribe निके, subscribe कर दीजेगा daily सरकारी भरती की vacancy की update आसान भासा में provide कराता हूँ, आज के लिए बस इतना है, फिर मिलते हैं, दोस्तों, next to our new government, आपने इस सरकारी नवकरी का update के साथ तब तब के लिए, जाहें